Hello and welcome back, I am Dr. Rahil Chaudhry, I am Dr. Cataract and Refractive Surgeon. आज के वीडियो में हम लोग बात करेंगे Blue Light Filter Glasses के बारे में. आपने कई जगा ऐसा सुना होगा, कई सारी TV आड्स चलती रहती है, Facebook पे आड्स चलती रहती है, YouTube, Instagram पे आड्स चलती रहती है, कि हर इनसान को आज कल Blue Light Filter चश्मा पेहनना चाहिए, अगर आपके आँखों में चश्मे का नंबर नहीं है, तब भी आपको Zero Number का Blue Light Filter चश्मा पेहनना चाहिए. और बड़ी बड़ी companies Blue Light Filter चश्मा बेच बेच के अपने पैसे बना रही है, तो आज सारा कुछ इस वीडियो में डिसकस करेंगे, चलिए शुरू करते हैं. तो सबसे पहले आपने ये समझना है, कि अगर आप ये Blue Light Filter वाला चश्मा पेहन रहे हैं, ये सोचके कि जो Mobile और Computer से Blue Light निकल रही है, वो Blue Light ये चश्मा फिल्टर कर देगा और आपकी आँखों में इस Blue Light का कोई नुकसान नहीं होगा. तो मैं आपको ये बात बहुत क्लियरली बता दूँ, कि आज तक किसी भी Research में ऐसा नहीं मिला, कि Mobile और Computer से निकलने वाली Blue Light आँखों पे किसी भी तरह का Damage करती है. In fact, Mobile और Computer से निकलने वाली जो Blue Light है वो इतनी कम होती है, इतनी कम होती है कि उससे आँख में कोई प्रभाव ही नहीं होता. इससे कई हजारों लाखों गुना Blue Light बाहर होती है जब आप घर से बाहर निकलते हैं, तो Mobile वाली Blue Light तो आँखों को क्या ही Damage करेगी. कई लोग तो इतना तक बोल देते हैं कि अगर आप ये Blue Light फिल्टर वाले चश्मे नहीं पहनोगे और आप लंबे समय तक Mobile Computer को यूज़ कर रहे हो तो आँख में मोतिया बिंदा जाएगा या आँख का परदा कमजोर हो जाएगा. ऐसा बिल्कुल भी नहीं है ये सिरफ एक गलत फहिमी है इसको अपने मन से निकाल दो मोबाइल और कम्प्यूटर से जो Blue Light निकल रही है उसका 1% भी आँखों में Damage नहीं होता तो अगर आप इसले पहन रहे हो कि Mobile Computer से Blue Light से आप बच जाओगे कोई फैदा नहीं है इसको फै नहीं तो मैं आपको बता दू ये बिल्कुल एक गलत फहिमी है मित है गलत चीजे फिलाई जा रही है जो लंबे समय तक Computer Mobile पे काम करने से आँखे ठक जाती है वो इसले ठकती है क्योंकि जब आप लंबे समय तक Mobile Phone या Computer को देख रहे होते हो तो हमारी आँखे जो हैं वो Blink क करती है एक नॉर्मल इंसान की आँखे एक मिनट में 16-18 बार Blink करती है या जपकती है लेकिन जब आप Mobile Computer पे बैठते हो और आप स्क्रीन को देख रहे होते हो तो आपकी आँखों का जो Blink Rate है जपकने का Rate है वो 16-18 जो होना चाहिए नॉर्मल इंसान में उससे कम होके 4-5 र देख होती रहती है और आँखों में strain बनता है और दूसरी वज़ा यह है कि जब आप लंबे समय तक Mobile को पास लेके बैठे होते हो ऐसे लेटे वे और Mobile को देखे जा रहे हो तो हमारी आँखों की Muscles को काम करना पड़ता है नियर का देखने के लिए तो जब भी आप किसी नि करती है तो लंबे समय तक अगर आँखों की Muscles काम करती है तो आँखों में strain बनता है तो Mobile कंप्यूटर पे काम करने से जो आँखों में strain बनता है वो इसलिए बनता है कि आँखे ब्लिंग कम करती है और आँखों को Converge और Accommodate करना पड़ता है नियर का देखने के लिए इस इसकी वज़े से आँखों में strain बनता है इसमें Blue Light का 1% भी लेना देना नहीं है कि आँखों को strain से वो बचा दे तो ये बाते क्लियर है कि Blue Light जो computer से निकल रही है उसका आँखों में कोई damage नहीं होता और दूसरा Blue Light जो है आपको Eye Strain से नहीं बचाती अगर आपको Eye Strain से बच आपको और आँखें रिलाक्स हो जाएंगी फ्रेश हो जाएंगी फिर से अपना काम शुरू करते हो तो अगर आपको Eye Strain से बचना है तो 20-20-20 rule को follow करना है basic lubricating drops को use करना है जिससे आँखें moist है और आँखों में strain नहीं बनेगा लेकिन Blue Light का इन दौनों से कोई लेना देना तो फिर question ये उटा है कि फिर क्यों इतनी बात होती है Blue Light की क्यों सब बोलते है Blue Light के ये damage है Blue Light ये नुकसान करती है वो नुकसान करती है तो देखें Blue Light का जो role है हमारी life में हमारी body में सबसे पहले वो समझते हैं देखें हमारी body में एक hormone होता है उस hormone को हम लोग कहते हैं Melatonin य ये hormone जो है हमारे सोने का time और जगने का time इसको regulate करता है और इस hormone की जो production है वो depend होती है कि बाहर Blue Light कितनी है तो क्या होता है कि जब सुबह के time सूरज उकता है तो सूरज की light वैसे तो white light होती है लेकिन white light जो है सात रंगों की light से बनी होती है उसमें एक area होता है Blue wavelength वाला area जिस जब ये Blue light आँखों में पड़ती है तो हमारी body में जो melatonin hormone है वो कम हो जाता है जब ये hormone कम हो जाता है तो हमारी body में फूर्टी आ जाती है body active हो जाती है body को पता लगता है कि ये दिन हो गया चलो अब काम पर निकलो और जब शाम को सूरज धल जाता है तो सूरज धल गया ये white light कम हो गई, white light में आपकी blue light भी होती है, वो भी कम हो गई, तो उससे body को signal मिलता है, कि melatonin hormone को बढ़ाओ, और जब ये melatonin hormone बढ़ता है, तो आपको नीद आती है, और आप सो जाते हो, अब problem ये आ रही है, कि जब रात को सोने का time होता है, तो लोग अपने phone लेके बैठ जाते हैं, कोई Facebook पे लगावाएं, कोई YouTube पे लगावाएं, कोई Instagram पे लगावाएं, और इस phone से भी white light निकल रही है, और उसी white light में blue light भी है, तो जब आप रात के time पे phone को लेके बैठते हो, तो इसमें से जो blue light निकल रही है, वो body को signal दीती है, कि भाई अभी भी दिन है, क्योंकि blue light मिल रही है आँखों को, तो इस blue light की वज़े से, जो हमारी body में melatonin hormone है, जिसको बढ़ना था, जिसकी वज़े से नीद आनी थी, वो बढ़नी पाता, वो कम ही रहता है, और उसकी वज़े से, लोग कम्प्लेन करते हैं, कि सर हमें नीद पूरी नहीं आती, या रात को हमें लेट नीद आती है, दो-तीम बज़े तक नीद आती है, सुबह उटते हैं, तो हम फ्रेश नी फील करते हैं, तो इस से बचने के लिए, ब्लू लाइट फिल्टर चश्मों को इंट्रिद्यूस किया गया था, कि ब्लू लाइट फिल्टर वाला चश्मा आप पहन लो, और रात को जब आप मुबाइल देखोगे, तो इस चश्मे से ब्लू लाइट आपके फिल्टर हो जाएगी, मेलेटोनिन हॉर्मोन पे कोई असर नहीं पड़ेगा, और आपको टाइव से नीद आ जाएगी, लेकिन आज के टाइम पे हम ये देखते हैं, कि जो भी मुबाइल या कम्प्यूटर लाप्टॉप्स हैं, उनमें बाइट डिफॉल्ट ब्लू लाइट फिल्टर का सॉफ़वेर बनाव है, जैसे मैं आपको इसमें दिखाऊँ, तो जैसे ये मेरा फोन है, अब मान लीजे इस फोन में मैं ब्लू लाइट फिल्टर को एक्टिवेट करना चाहूँ, तो ये यहाँ पे आई कमफर्ट शील्ड आ रहा है, कुछ लोगों के फोन में आई कमफर्ट शील्ड लिखा आता है, कुछ लोगों के फोन में ब्लू लाइट फिल्टर लिखा आता है, कुछ लोगों के फोन में नाइट मोड लिखा आता है, तो आप देख रहे हैं आई comfort shield को मैंने on करा तो मेरी पूरी screen yellowish हो गई और मैंने इसको off करा तो screen मेरी थोड़ी सी blueish हो गई तो आज के time पे blue light filter का actually कोई role नहीं है रात के time पे आपको mobile use करना है जिसके लिए actually blue light filter चशने बनाए गए थे उनसे ताव ऐसी बच सकते हो अपने phone पे blue light filter on कर दो और आपकी problem सारी solve हो गई बलके हम ये देख रहे हैं कि blue light filter पहनने का जादा नुकसान है फैदे को अब देखे हो क्या राह है कि आप ये blue light filter वाला चश्मा पहनते हैं 2400 गंटे अब आपने सुबे के time ये चश्मा पहन लिया अब ये चश्मा blue light को कर देता है filter तो सूरज उगा सूरज की blue light हमें चाहिए थी body को active करने के लिए लेकिन आपने चश्मा पहन लिया और blue light को आपने filter कर दिया तो लोग मुझे आए कंप्लेइन करते हैं कि डॉक्स आप सुबे उठते हैं ऐसा लगते बॉड़ी में फूर्ती नहीं है ऐसा लगते है बॉड़ी डीली से है काम करने का मनी नहीं करता और रात के time जब आप आते हो वापिस जो सूरज धल जाता है तो ब्लू लाइट वैसी खतम होगी उस time पे blue light filter का क्या रोल है सिरफ एक ही रोल है कि जो mobile computer से light निकल रही है उसको filter करो वो आप वैसी software लगा के filter कर सकते हैं इन फैक्ट और एक important बात बता दू आपको कि यंग बच्चे जो है जिनकी उमर 18 साल से कम है उनको तो blue light filter glass बिल्कुल भी नहीं पहनना चीए क्यों नहीं पहनना चीए कि देखी क्या होता है blue light filter जो है जब आप इसको पहन के भी देखोगे तो आप ऐसा realize करोगे suppose आप सफेद रंको देख रहे हो तो एक सफेद बिल्कुल सफेद है लेकिन जब आपने blue light वाला चश्मा पहना तो ये सफेद जो है आपको हलका सा yellow इस दिखता है off white color दिखता है सफेद का तो जो young बच्चे हैं जिनकी आँखे develop हो रही है जो 18 साल से कम की उमर में है उनको तो ये blue light का चश्मा देना ही नहीं चीए क्यों? उनकी color perception खराब हो जाएगी बड़ी develop हो रही है बड़ी को सारे colors को देखना है और बड़ी को आप filter के through colors दिखाओगे तो वैसी body को नुकसान पहुचना शुरू हो जाएगा original colors कभी आँख देखी नहीं पाई और उसके हिसाब से आँख develop हो जाएगी तो बच्चे को तो बिलकुल भी नहीं देना और बड़ों में भी कोई फैदा नहीं मिल रहा blue light का फैदा तो कोई है नहीं बलके नुकसान और जाता है अच्छा चश्मा पहनो, anti glare वाला चश्मा पहनो उसका फैदा है लेकिन unnecessarily blue light filter चश्मा का कोई advantage नहीं है ना यह आपको किसी तरह का आराम देता है ना यह आपको किसी तरह का comfort देता है सिर्फ फाल्तू में यह सब फाल्तू की चीज़ें दिखाया जाके लोगों को बेव को बनाया जा रहा है उमीद करता हूँ इस वीडियो से आपको और clarity मिली होगी बाकि आपके मन में और कोई भी doubt हो तो में से comment section में पूछ सकते हैं तब तक लिए thank you very much for watching this video and I'll be back soon